स्टूडेंट्स, मेरे चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं सीईटी प्रैक्टिस पेपर के माध्यम से आपके सामने Haryana gk और Haryana current affairs पे बहुत कुछ रखना चाहता हूं और आज से अपने जितने भी टेस्ट पेपर हैं आपके सामने रखने का प्रयत्न करूंगा। देखिए आज के हमारे पेपर में क्या है। पहला हमारा प्रश्न है, किस वर्ष हरियाणा सरकार ने बिजली सप्लाई के साथ 10% सौर ऊर्जा की सप्लाई का लक्ष्य रखा? तो वो हमारा आंसर है 2023-24। तो सी एस इसमें हमारा आंसर होगा। उसके बाद है, देश के पहले मधुमक्खी पालन विकास केंद्र का निर्माण हरियाणा में कहां पर किया गया? तो आपको याद रखना है, मधुमक्खी पालन विकास केंद्र जो है उसका निर्माण हरियाणा में हिसार में किया गया है। तो हमारा आंसर इसमें ये है। देखिए अगला हमारा क्वेश्चन क्या है, देखिए स्टूडेंट्स नंबर तीन पे देखिए, नंबर तीन है सुमेलित कीजिए, सूची वन सूची दो। हिसार आकाशवाणी केंद्र जो है वो किस वर्ष स्थापित किया गया? तो ए का आंसर हमारा नंबर दो है, ए का आंसर नंबर दो है। देखिए नीचे ए बी सी डी मिलान ऑप्शन भी दिए गए हैं। रोहतक आकाशवाणी केंद्र जो है वो नंबर चार पे यानी वर्ष उन्नीस सौ छिहत्तर में स्थापित किया गया। उसके बाद में नंबर सी पे कुरुक्षेत्र आकाशवाणी केंद्र जो है वो तीन नंबर यानी उन्नीस सौ निन्यानवे में तैयार स्थापित किया गया। और हिसार दूरदर्शन केंद्र जो है वो वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में स्थापित किया गया। और वो देखिए यानी ए दो, बी चार, सी तीन और D one, option number A हमें यहाँ पर हमारा आंसर मिलता है। और अब की बार ऑप्शन में ई ऑप्शन भी आपको साथ में मिलेगा जिसमें लिखा होगा जानकारी नहीं है, यानी आपको हर प्रश्न का का हल जरूर देना होगा। आप या तो प्रश्न को करें और या इनमें यानी हमें जानकारी नहीं है ऐसा ऑप्शन चुनें, नहीं तो नेगेटिव मार्किंग में पॉइंट नाइन टू तक आपके नंबर कट सकते हैं, यह आपको याद रखना है। देखिए हमारा अगला प्रश्न क्या है, नंबर चार में देखिए, नंबर चार में निम्न में से किस नृत्य परंपरा हरियाणा में महाभारत काल से चल चली आ रही है, यानी कौन सी नृत्य परंपरा हरियाणा में महाभारत काल से चली आ रही है, वो है धमाल नृत्य। नंबर ए पे दिया गया है धमाल नृत्य। अब नंबर पांच पे है हरियाणा का कौन सा शहर धर्मशालाओं के शहर के नाम से जाना जाता है, तो वो है कुरुक्षेत्र। आपको याद रखना है वो कुरुक्षेत्र है। अगला प्रश्न देखिए, हाल ही में किस हवाई अड्डे का नाम बदलकर शहीद भगत सिंह के नाम पर रखा गया, तो वो है चंडीगढ़। यह आपको याद रखना है। हरियाणा में निम्न में से किसका नाम संत कबीर, किसका नाम संत कबीर कुटीर के नाम से जाना जाएगा? राज्यपाल आवास, उच्चायुक्त आवास, विधानसभा अध्यक्ष आवास, तो मुख्यमंत्री आवास इसमें हमारा आंसर है। देखिए स्टूडेंट बड़े इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, करंट भी है और ट्रेडिशनल भी है, परंपरागत क्वेश्चन भी है, जिनको आपको अपना मूल्यांकन अच्छी तरह से जिनको देखकर करना है।
देखिए उसके बाद में हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में नंबर आठ, हरियाणा में मुख्यमंत्री विवाह शगुन योजना के अंतर्गत कन्यादान के तौर पर कितनी राशि दी जाती है? तो वो है इकहत्तर हजार, आपको याद रखना है स्टूडेंट्स। उसके बाद में भारत सरकार की बिजनेस रिफॉर्म एक्शन प्लान 2020 रिपोर्ट के अनुसार हरियाणा प्रांत को कौन सा स्थान मिला है? तो हरियाणा प्रांत को बिजनेस रिफॉर्म प्लान एक्शन 2020 रिपोर्ट में भारत सरकार के हिसाब से तीसरा स्थान मिला है, ये आपको याद रखना है स्टूडेंट्स। उसके बाद में हमारा अगला प्रश्न आता है, देखिए नंबर दस, नंबर दस पे देखिए, हरियाणा में निम्न में से किस स्थान पर उत्तर भारत का पहला ब्लड बैंक स्थापित किया गया? तो वो स्थापित किया गया है हिसार में, आपको याद रखना है। उसके बाद में है ग्यारह नंबर, हरियाणा के किस स्थान पर चंडीगढ़ की तर्ज पर यानी चंडीगढ़ की ही तरह एयर प्यूरीफायर टावर हरियाणा सरकार लगाने जा रही है? तो वो भी हिसार में, नंबर डी इसमें हमारा आंसर आता है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं नंबर बारह पे। नंबर बारह पे देखिए स्टूडेंट्स, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? कौन सा सुमेलित नहीं है? कमलनाथ तीर्थ कुरुक्षेत्र बिल्कुल सही है, बीरबल की छतरी नारनौल बिल्कुल सही है, काला अंब पानीपत बिल्कुल सही है, चोर गुम्बद जींद ये गलत है, चोर गुम्बद जो है वो नारनौल में है, तो डी इसमें हमारा आंसर होगा। माननीय परंपराओं के अनुसार आर्यों के स्थायी निवास स्थान वाला प्रथम स्थान हरियाणा में कौन सा है? तो वो भिवानी मेवात पलवल वो अंबाला है, आपको याद रखना है। अगर आपको क्वेश्चन नहीं आता है तो मैंने हर ऑप्शन में जानकारी नहीं है मैं मेंशन किया है, आप उसी को ऑप्शन चुने, कोई भी क्वेश्चन छोड़ना नहीं है, नहीं तो नेगेटिव मार्किंग में आप चले जाएंगे। उसके बाद में हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। देखिए स्टूडेंट्स नंबर चौदह में आते हैं। नंबर चौदह है, निम्न में से हरियाणा की कौन सी महिला यूरोप में सबसे ऊंची चोटी एलब्रुस पर भारतीय तिरंगा फहराने वाली भारतीय महिला, पहली भारतीय महिला बनी है? तो वो अनीता भाटी, रीना भट्टी है। ये ये रीना भट्टी बी ऑप्शन दिया गया है। रीना भट्टी वो भारतीय महिला यानी हरियाणा की रहने वाली है, ये हिसार से संबंध रखती है, हिसार का इनका, ये हिसार की रहने वाली है, तो हरियाणा से इनका संबंध हो गया। तो देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, नंबर पंद्रह पे आते हैं। नंबर पंद्रह पे है हरियाणा एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी हिसार द्वारा हाल ही में किस फसल की दो उन्नत किस्में विकसित की हैं? तो हरियाणा एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी हिसार ने सरसों की फसल की दो किस्में विकसित की हैं। ये हाल ही में करंट अफेयर में आता है, एक क्वेश्चन आपको याद रखना है स्टूडेंट्स अच्छी तरह से। उसके बाद में आते हैं नंबर सोलह। नंबर सोलह क्वेश्चन को ध्यान से देखिए स्टूडेंट्स, हरियाणा में किसानों को प्रति एकड़ भूमि पाइपलाइन स्कीम के अंतर्गत कितनी सब्सिडी उपलब्ध कराई जाएगी? तो वो है दस हजार से साठ हजार, सी ऑप्शन इसमें हमारा आंसर होगा स्टूडेंट्स। अगला हमारा सत्रह नंबर क्वेश्चन देखिए स्टूडेंट्स, सत्रह नंबर क्वेश्चन क्या है, सत्रह नंबर क्वेश्चन है, हरियाणा में के किस पुलिस अधिकारी को हाल ही में हरियाणा सरकार द्वारा पुलिस पदक से, पदक से सम्मानित किया गया है? तो वो है Preetpal Sangwan, B number option इसमें हमारा आंसर होगा स्टूडेंट्स। उसके बाद हम आते हैं अठारह नंबर क्वेश्चन पे। तो अठारह नंबर क्वेश्चन पे देखिए स्टूडेंट्स, अठारह प्राकृतिक खेती को बढ़ावा देने के लिए किस पशु की खरीद पर हरियाणा सरकार पच्चीस हजार रुपये सब्सिडी प्रदान करेगी? तो प्राकृतिक तो प्राकृतिक खेती को बढ़ावा देने के लिए पच्चीस हजार की सब्सिडी अगर कोई देसी गाय को खरीदता है तो हरियाणा सरकार उसे सब्सिडी देगी। तो देसी गाय इसमें हमारा आंसर है। अगर जानकारी नहीं है तो जानकारी नहीं है, ई ऑप्शन आप चूज कर सकते हैं। उसके बाद उन्नीस नंबर क्वेश्चन पे आते हैं, हाल ही में भारतीय टीम में चयनित हरियाणा के खिलाड़ी रमिता, नैन्सी और अभिषेक लालर का संबंध किस खेल से है? तो आपको याद रखना है वो निशानेबाजी भारतीय टीम, निशानेबाजी भारतीय टीम में इनका चयन किया गया था। तो बी इसमें हमारा आंसर होगा। नंबर बीस नंबर क्वेश्चन में आते हैं स्टूडेंट्स, देखिए हरियाणा की प्रियंका सौरभ को हाल ही में पावरफुल वुमेन अवार्ड से पावरफुल वुमेन अवार्ड से सम्मानित किया गया था। यह प्रतियोगिता हरियाणा के किस शहर में आयोजित की गई थी? तो आपको याद रखना है जिसमें प्रियंका सौरभ को पावरफुल वुमेन अवार्ड से सम्मानित किया गया वो प्रतियो-, उस प्रतियोगिता का आयोजन रोहतक शहर में किया गया था। तो स्टूडेंट्स, इन क्वेश्चन के माध्यम से मैं आपकी तैयारी का सही मूल्यांकन करना चाहता हूं और आगे लगातार सीईटी से संबंधित परीक्षाओं से संबंधित टेस्ट पेपर मैं आपके सामने लगातार रखता रहूंगा और जल्द ही मैं आपसे तीन चार घंटे बाद फिर मिलता हूं अगली, अगले टेस्ट पेपर के साथ। धन्यवाद।